हालो स्टुडेंट्स मैसल्फ हित अभिलाशी शर्मा वेलकम्स तू अलो फ्यू ओन माई चैनल जानकारी हित बिजनस स्टड़ी बड़ा इंपोर्टन सब्जेक्ट है प्लस वन लेवल ते उस दे बीच बड़ा इंपोर्टन टॉपिक है हुंडी और टाइप सो फुंडी और अग्रविच गल कर दें इस टॉपिक दे उपर तोनों के लिंग मैं आस तोनों नूचे दे रहें उस वीडियो नू त्यान नल देखो क्योंकि उसदा ही इक टॉपिक है इंडिजिनियस बैंकिंग सिस्टम पुराने समिट साड़ा बैंकिंग सिस्टम के हो जासी जिसनों सी देशी बैंकिंग सिस्टम कह सकते हैं उस दे नाली आजदा सड़ा टॉपिक जुड़ेव है इस हुंदी एंटाइप्स ओंडी आउगल कर देयां एक वरी ब्रीफ दे विच इंडिजिनियस बैंकिंग सिस्टम इंडिया पार्त विच देशी बैंकिंग पार नाली प्लेट इंडिया इंडिया बैंकर्स और मनी लेंडर्स लाइक सेर्स नगर सेर्स प्लेट वेरी इंपोर्टेंट रोल इन दा ग्रोथ ओफ ट्रेड पारदा जिन्नावी वपारक विकास होया है जिसने वारे में डिटेल्ज उस वीडियो दे वीच गाल कीती है इस कांटेंट देना लिटर इशू है ओदे वीच बड़ा इंपोर्टेंट रोल है साड़े इंडिजिनियस बैंकिंग सिस्टम दा जो पुरानी बैंकिंग विवस्था सी सिस्टम सी ओना ओना ओदे वीच चाहे हो बैंकर सी मनी लेंडर सी जिनानू नगर सेट वगरा दी नाम दीते जान दे सी ओना दी महत्तो पुन पुमिक है कोमर्स दे ट्रेड दी ड्वल्मेंट दी इस तो इलावा पीपल वाट डिपाउजिट दे और वेल्यूइबल सी विद इंडिजिन्स बैंकर्ज तुक मनी आज अलोन बैंकिंग सिस्टम देच उस्टम में लोग की कर दे सी इना जो दे सी ब हुंडी एंड चिटी वर जूजड फॉर मेकिंग क्रेडिट पार्चेज ट्रेड अंड कॉमर्स न वगे ड्वल्म करन दे ली उदार खरीद वेज करन दे लही वी उस समय हुंडी ते चिटी वर के जड़े ड़कुमेंट सी उनना देनाल ओ क्रेडिट दा सिस्टम चालदा स क्रेड़ाइं जाधे घुंड चिटी तिगल आंड साधे बैंकिंग शीं सिस्टम दा मेनदार śli अंड जाली साथ त्या सथी जो देशी गैंकिंग परनालिया चाल दी सी अज तब मेनली ईसे घंटेंट दे रूपर है हुंडी या चिटी की चीज हैूंडी was a डॉकुमेंट लाइक चेक्स दिस देज विच मेड पॉसिवाल अक्चेंजिंग ओफ गूड्स ओन क्रेडिट तो राइट अनी हुंडी रिजनल लेंगवेजिज वर यूज्ट त्या अनल मेरी गाल सुनो हुंडी का डरंदी जुरूर तो निना में स्टूरेंट से ली हुंड हो सकदा से अजकल जी में चेक दी वर्तों कीती जान दी है किसे व्यक्ति ने किसे बिजनसमैन ने दूसरे बिजनसमैन नो जा व्यक्ति नो कोई गूर्ड उदार वीचियां ओँ आनवाले समेच पेमेंट करेगा इस दी गरंटी ते रूप दे वीच कुछ डॉकुमेंट्स ने जिना नो प्रमाजरी नोट या चेक्स कहने है ओ ले ले जाने ने बिलो फख्चेंज दा प्लस वन दे वीच अकाउंट बड़ा इंपॉर्टेंट कॉंटेंट है उस दे वीच डिटेल चीना वरे जो आज डॉकुमेंट से जिना दी मैं गल कर रहा सी बिलो फख्चेंज प्रमाजरी नोट उत्थे काल हुंदी है लेकिन पुराने समय दे वीच एह उजे डाकुमेंट नहीं सी ओधों इक पर चली ते डाकुमेंट सी हुंडी जदों भी वस्तुआ उदा आर्ख्रेदियां वेचें जाने हैं से कि ओधी पेमेंट दी गरंटी मिल इस करके उस समय जड़े डाकुमेंट लिखे जान्दे सी जी में आज़े चेक वगारा ने उस समय हुंडी लिखी जान्दे सी एक एक एक्जामपल दासने है फॉर एक्जामपल ए इस दा बायर एथे मैं शो किता है साइट से देखू बायर गुड्स ओफ रूपीज ए पेमेंट करेगा तब पुराने समय देविच अज कल की करदे ने ए की यह उनू तिन मीने बाद पेमेंट करेगा था तिन मीने बाद दी डेट दा चेक कटके देजन्द है कि तिन मीने बाद भी अपने अकाउंट चेक जमा करवा दे ते पैसे हो दे अकाउंट चाजन गे पर उस समय की हुंदा सी, पुराने समेच, जड़े बायर सी ओ एक डाकुमेंट लिखने जिस्ते ओ ए प्रामिस कर दे सी कि I will pay that money, मैं आए पैसे दोँगा तो नूँद, ता उस समय जो बायर ने ओ डाकुमेंट लिखदा सी उसनों ही हसी हुंडी दे नामनाल जानने है, इक प राइट है हुंडी, as a unconditional and negotiable document, त्याननाल ए हुंडी लिखदा सी, अनकंडिशनल उसते कोई condition नहीं ला सकदा सी, कि जे मेरे कोल पैसे होनों पे फेर दोँगा, जे मेरा बिजनस वदिया चलोगा, फेर दोँगा, ए हुझी conditions नहीं हो सकती हैं सी, त्यों easily transferable भी सी, transferable दा मतल की समझाना है, मालों ने payment B नू करनी है, B सेम हुंडी, किसे तीसरे व्यक्ति नू दे सकदा सी, जे कर B उस हुंडी नू transfer करदा, ता A payment उस व्यक्ति नू ही करदा, जिसनो वो transfer हो जन दी सी, ते उस दे उपर अपना sign करदा सी, जिसने उदार लितेने पैसे, क्योंकि ता पैसे ता देने पहनगे, putting his signature to make a promise to pay Rs. 5000 to B, जि मैं इत्थे असी example ले रहे हैं, उत्थे उस signature करके उस document ते, ते नाल कंडिशन लिखना सी कि एनने दिनावाद payment करूँगा, for example, उने उते पंजाद दिनावाद कैसी मैं payment करूँगा, third person नू या बी नू, क्योंकि मैं क्या transferable ने है, मालो B नू, or on his order to third person after 50 days in future, future देविच पंजाद इनावाद B नू, या B दे order ते, जिसनू भी B कहेगा, उसनू वो payment कर देगा, इह हो जा, ओहो, एक promise कर रहा, A ने, B नू करता, इसनू ही असी हुंडी कहने हैं, पुराने समेच, इस तरह दिना हुंडी जो payments होंद ए तोड़े समने एक पुरानी Bombay province दी, पुरानी हुंडी दिखा रहे हैं था उन्नी सो इकोंजा दी, due date दस सत उन्नी सो इकोंजा, Bombay दे वीचा है, एदेच 86 days दे, बाद फुकता आं दी हो, promise कर रहे है, 86 days after date, we promise to pay to say it, ओधा नाम है अगे, और order the sum of rupees, पच्छी सो, टू त cash this day, के लच्छमन दास, केंगर, उसने ब्रॉकर दे थू, जड़ा ब्रॉकर दा नाम है, एक व्यक्ती ने इस तरह दी हुंडी लिखी, पुराने समय जो हुंडी सी, ओधा ए रूप सी, देखनू मिल दा सी, हल लिख्या वे तोड़े सामने हुंडी, स्टेंप टिकट लगी हुआ है, उसने शिक्स आना दी, शी आनने टिकट लगी हुए, एक फार्मिट है जस्ट टू शो के किस तरह दी हुंडी हो सकती इस समय, किस तरह दी हुंडी हुंडियां सी, आ हुंडी दी रेप्योटेशन बहुत ज़ादा हुंडी सी, ते औना भी हुंडी सारी दुनिया उस्तों बद अग्य वद्धे कल कर दें से प्रेजंट पजीशन ओफ फूंडी मजुद्धा स्थिती की है Negotiable Instrument Act 1881 is an act in India dating from the British colonial rule that is still in force largely unchanged Negotiable Instrument Act जदों साथे थे British government सी अंग्रेजान दी सरकार सी ताउना ने एक Negotiable Instrument Act 1800 क्यासी दे विच बनाया उस act दे अनुसार की हुंदा सी कि दो पार्टिक्स दे विच जदों इस तरह दे समझोते होने ने पैसे बास देने ने एक प्रामिस किता जाना है उस दे उपर conditions लागू हुंदे सी नियम लागू हुंदे सी जब कोई व्यक्ती पेमेंट नहीं कारदा सी ताउस व्यक्ती नों कोर्ट दे विच जाके सजाद लाई जा सक दे जुर्मा नहीं हो सक दे जा लेकिन अजन्दी पॉझी दे रिगार्डि कोई रूल नहीं है क्योंकि सेम नेगोशेवल इंस्ट्रुमेंट एक्ट अठारां सो एक यासी वाला लिटल विट चेंज देनाल लार्जली आनचेंज रूप चा अज भी लग हुए साड़े देश सो इट हैस्ट विकाम इल्लिगल इंडिया सो इकल क्लीर होगी के हुंडी अजदे समय देश देविच गैर कनूनी है समझ हो गया स्टुटेंट अब यह हुन टाइपस ओफ हुंडी हुंडी दिया जिए टाइपस ने बेसिकली उन्हानु दो अदा आर्थ यासी वांट सकते है आज इनकां भी गाल करें कि दर्शनी हुंडी चे मुद्धी हुंडी की है ना दर्शनी हुंडी की यह नाम दस रेस्टुरेंट सिखन दा वदिया दांक दर्शन देदे जी दिखा दिता जावे दर्शनी हुंडी एक इस्तरांदी हुंडी हुंडी सी जदों भी इसनू जिसने इस देव पर प्रामिस किता है उदे सामने पेश किता है जानदा सी ओधी पेमेंट कर्मी बेंदी सी मालो उस हुंडी टे लिखे आनदा कि उसी ती दिन तो पहला पहला जुदों मर्जी पेमेंट ले सकते हो ता ती दिन तो पहला किसे विदे जाके जुदों हुंडी उस दे सामने पेश किती जानदी सी जिसने पैसे देने ने उदार उसने पैसे लिदते सी जा उदार वस्तु दे समा, same होई चीज है, the हुंडी on which payment is made after a certain period of time, mentioned on the हुंडी is called मुद्थी हुंडी, it's like time bills, त्याननाल, जही हुंडी, जो एक निश्चित समेन तों बाद, जिस हुंडी दी payment किती जान्दी सी, जो समा होदे विच मैंशन किता जान्दा सी, लिख्या जान्दा सी, उस हुंडी जो मुद्थी हुंडी कहनते सी, it's like time bills, अजकल जड़े bill of exchange है, उस चे नहुं time bills नाम भी देता जान्दा है, हुंडी ते जो निश्चित अवदी लिखी जान्दी सी, जो मुद्द देदा अरते payment होनी है, जो देखान देखान देखाती हुंडी, उन्वासी दर्षणी हुंडी कहनने है, टाइपस ओफ हुंडी, हुंडी, दर्षिनी हुंडी जा मुदती हुंडी, खोई भी होवे, इदी आगे different types ने और टाइप्स केडियां केडियांने उनना दे नाम देखो धनी जोग हुंडी, शाह योग हुंडी, फिर्मान योग हुंडी, देखनहार हुंडी, जोखिम हुंडी, जवावी हुंडी आओ इनना दे वारे ब्रीफ दे विचारीक दे वारे गालेगे सब तो पहला धनी योग हुंडी दा हुंडी उनि वीच पेमेंट वाज मेड तो एनी परसन दा कारियर, ओनर, दा होल्डर और बीरर ओफ दा हुंडी वाज काल धनी योग हुंडी ओहो हुंडी जिस ते पेमेंट उस व्यक्ति नूँ किती चान दी सी जिड़ा की हुंडी नूँ लेके आया या जिड़ा हुंडी दा मालक है या होल्डर है जिस दा नाम उस ते लिख्या वै उस हुंडी नूँ असी धनी योग हुंडी दा नाम कहन दे सी उस समय जिदो हुंडी पर चले सी क्लियर हुंडी ते जिस भी हुंडी दे करियर करियर की लेके आनवला जो उस हुंडी नू लेके आया मालक का जड़ा उस हुंडी दा ओवी हो सगदा सी या जिस दा नाम उस ते लिखे आवे उस ट्राइब दी हुंडी जिस नू जड़ा भी लेके आया उसनू पेमेंट कार द जाने से उन्हों सी धनी योग हुंडी दा नाम दिन दे सी उस तो वाद है शाय योग हुंडी शा सुने ना लोक अनुए तु शाय बहुत शाय मींज अमीर रिस्पेक्टेवल परसनल्टी उससने मनें जाने सी आर्थिक पाक्तों दा हुंडी ओन वीच पेमेंट वाज मेड ट नहीं सी पार शायर दे वीच किसे खास व्यक्ति दी क्राडिवल्टी हुंडी सी उस एरिया दे वीच उस व्यक्ति नूँ पेमेंट करन्दा प्रॉमिस कर जान्दा सी ते जदों जिस उस हुंडी दी पेमेंट उस व्यक्ति नूँ कर दिती जान्दी सी कोई थर्ड परसन हो जिस हुंडी दी पेमेंट उस रिस्पेक्टेबल परसन नूँ शाह नू दिती जान्दी सी, उन वसी शाह योग हुंडी दा नाम दिता जान्दा सी, उस तो बाद है फुर्मान योग हुंडी, दा हुंडी on which payment is made on order was called फुर्मान योग हुंडी, जेकर हुंडी दी पेमेंट उ हुंडी पेवल on the order of the pay, पेई ने जिसनू कहता, जिसनू पेमेंट करनी सी, विस तो पेमेंट उस वक्ति नू कर, ता उसनू ही ओ पेमेंट कर दिती जान्दी सी, जिसनू पैसे प्रापत करनवाला जिदी असल्च पैसे लेंदी, जिदा हक बंदा सी, ओ अगे किसे नू पे कर चुक है धनी जोग हुंडी, उस ट्राइब दी हुंडी, जिसने पैसे देने ने उस देंगे पेश कर देनी, ओ बीरर आप भी हो सदा सी, जिसना नाम उस ते लिख्याव है, उस हुंडी नू देखके ही, उस व्यक्ति नू देखके ही, उस हुंडी दी पेमेंट उनू कर देती जान दे सी, उनू देखना रुंडी दा नाम दने सी, नेक्स तरेज्टाइब जोखिम हुंडी, दा हुंडी वीच वास रिटन आप दीवेंगे इथ टाइम धिस्पैच श किता दन्दा सी, जोभू वस्तुवाणों डिस्पैच कर दिता है जन्दा वेचंतों बात, रस्ते देविचे रिस्क ना हो वे, उस रिस्क नून कवर करण दे लई, वस्त्युम्डि धी पेमेंट ओधो ही किती जांदे सी जदु सّब्स्तिखोंग पर्टिकुल डेस्टिनेशन देऊ ते, 5 जद्या व्यक्ती दो ये, आदरवाइस पेमेंट नहीं किती जांदे सी श्राब हो जाने हैं मालो असी पंजाब चलाने हैं वस्तुमा बंबे तो चल लियां रस्त देविच रस्क ना होवे असी पेंट ऊसे टाइम उते वंबे ना करके वस्तुमा पंचन दो बाद पेंट करन्दा जिस्ट पर शाधीता जन्दा सी उस राइव दी हुंडी नो आसी जोखिम हुंडी दा नाम दन्दे सी, जोखिम दा रिस्क, एनू तया अन्नाल देखो, दा हुंडी वास रिटन अट ताइम दिस्पैच अफ गुड्स, जदो वस्तो नू दिस्पैच किता जन्दा सी, तो कवर रिस्क दूरिंग ट्रांजिट, दा पेमेंट अफ सच हुंडी वास मेड, रस्ते चे ट्रांजिट अन्दे रस्ते देवीच, रिस्क नू कवर करन दे लई, ए हुंडी दी पेमेंट बाच करन दा प्रामिस किता जन्दा सी, वेन गुड्स वार वीजट अस देस्टिनेशन जदो वस्तुवा पहुंचन दियां सी अपनी जंगा थे, अधर्वाइस नो पेमेंट वाज मेड, कोई पेमेंट नहीं था, नहीं किती जान्दी सी, यकर वस्तुवा रस्ते चो नहीं पहुंचियां, उस देस्टिने उते, जिस व्यक्ति ने वस्तुवा खरी दियांने, लास्ट वन इस जवाव वी हुंडी, ये थोड़ा थ्यानना, ये थोड़ी टेक्निकल नेचर ही, ये हुंडी ओन वीच पेमेंट इस मेड थू बैंक इन केस दा पेमेंट रसीवर लिवस अध दिस्टन प्लेस, जिस व्यक्ति पेमेंट बैंक दे थू कितनी जान्दी सी, आफर सीविंग दा पेमेंट, जिदो बैंक दे थू सिव्यक्ति नू पेमेंट मिल जन्दी सी हुंडी दी, दा सैलर है तो इनफॉम एज जवाव टू दा बायर, अबाउटर सीट ओ पेमेंट, जो सैलर है वस्तुवान वेचन व दे सी, जिते पैसे प्रापत करूंतों बाद, वो जवाव दंदा सी उस व्यक्ति नू जीने पैसे पेज जेने, इंफर्मिशन दंदा सी कि I have got that money, मिनो वो पैसे मिल चुके ने हुंडी दे विच जो लिखे हुए सी, clear? So students, एसी हुंडी, हुंडी दिया टाइप्स, बड़ा इंपोर्टन टापिक है, पुराने समय दे विच जो तो आसी history of trade and commerce दी गल कर दे हैं, ओधों ए बड़ा important document हुंदा सी, indigenous banking system दे विच पुरानी जो banking परनाली शाहु कारां दे द्वारा चाल दे सी, नगर से द्वारा चा कुमर्स इंडिया दे रिगार्दियो जरूर देखो ते आनना, इस्तो वाद होर बहुत सारिया वीडियो कुमर्स दे दिफरेंट सब्जेक्स दे, मुटिवेशन दे आदिया रेंगिया, मैं सार फेथ अवलाशी शर्मा, अगें वेलकम यू यू एर अगें वेलकम यू एर